हेलो नमस्कार बंधु, स्वागत है आप सभी का EXADEMY रीडिफाइनिंग EDUCATION पे। तो हमेशा की तरह हम लोग क्या करते हैं, पहले एक मिनट उन सभी छात्रों के लिए जो कि नए हैं। तो अभी आप व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हुए होंगे तो आप इस नंबर पे इनबॉक्स कीजिए, आपको ऐड कर दिया जाएगा आपके स्टेट वाइज और ग्लोबली भी। उसके साथ ही साथ आप टेलीग्राम चैनल पे हमें फॉलो कर सकते हैं EXADEMY ऑफिशियल, वहाँ पे आपको पीडीएफ सारे प्रोवाइड किए जाते हैं। इसमें अब तक लगभग 700 लोग जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़िए इस EXADEMY ऑफिशियल से। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 21 जो कि 1998 का क्वेश्चन है असाइनमेंट का, और ये है एक अनबैलेंस्ड, मतलब कि ऐसा क्वेश्चन जिसमें कि नंबर ऑफ रो नहीं इक्वल है नंबर ऑफ कॉलम के। ठीक है, तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 21। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 21 में आपको बोल दिया गया है कि solve the unbalanced assignment problem in minimization where C I J equals to, ये आपको दे दिया गया है एलिमेंट। यहाँ पे 12 क्या को रिप्रेजेंट कर रहा है, सी वन वन। ठीक है, सी वन वन मतलब कि फर्स्ट जो हमारा सप्लाई है वहाँ से फर्स्ट डेस्टिनेशन में भेजने के लिए जो यूनिट कॉस्ट है ट्रांसपोर्टेशन का वो कितना है, 12 यूनिट है। सिमिलरली फर्स्ट से सेकंड को देने के लिए कितना है, वो है 10, और सिमिलर वाइज आपका ये दिया हुआ है कॉस्ट। ठीक है, आप यहाँ पे गौर फरमाइए, नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम यहाँ पे आप काउंट करोगे तो नंबर ऑफ कॉलम आपको दिखेगा कितने, 6, और जबकि नंबर ऑफ रो हमारा 5 है। तो क्या है, M not equals to N का क्वेश्चन है, मतलब अनबैलेंस्ड है। यहाँ पे क्वेश्चन में ये दे भी रखा है, तो आपको इसको सॉल्व करना है। तो देखते हैं इसको सॉल्व कैसे करते हैं। ठीक है, यहाँ पे नंबर ऑफ रोज हमारा था 5 और नंबर ऑफ कॉलम्स थे 6, मतलब कि हमारा एक रो और ऐड करना पड़ेगा। तो हम लोगों ने यहाँ पे एक रो ऐड कर दिया जिसका एलिमेंट जो कि है कॉस्ट हम लोगों ने असाइन कर दिया 0 0 0 0 0 एंड 0। तो यहाँ पे आप देखिए ये हो गया 6 रो एंड 6 कॉलम, मतलब कि m equals to N अब हमारा हो गया है। तो ये हम लोगों ने क्या किया, अनबैलेंस्ड को पहले हम लोगों ने बैलेंस्ड में कन्वर्ट कर दिया, तो ये हो गया बैलेंस्ड फॉर्म। अब क्या करना है, जैसे कि हम लोग देखते थे हंगेरियन मेथड में कि हम लोग रो का जो मिनिमम वैल्यू होता था उसको सब्सट्रैक्ट करते थे बाकी सभी के वैल्यू में भी और खुद में भी। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट रो में देखेंगे, पहले हम लोग करते हैं रो रिडक्शन। क्या करते हैं, रो रिडक्शन। तो रो रिडक्शन मतलब कि इस रो में आप बताइए सबसे छोटा सा वैल्यू कौन सा है, तो वो है 8, है ना। सबसे छोटा क्या है, 8 है। तो 8 को सब में से सब्सट्रैक्ट कीजिए और 8 में से भी सब्सट्रैक्ट कीजिए। तो इसमें से सब्सट्रैक्ट करेंगे 12 में से 8 तो कितना बचेगा 4, इसमें से 2, यहाँ पे बच जाएगा 7, यहाँ पे कितना हो जाएगा ये होगा 14 और यहाँ पे हो जाएगा 10 और ये हो जाएगा हमारा 0। तो यहाँ पे देखिए वही हम लोगों ने यहाँ पे लिखा है 4 2 7 14 10 एंड 0। सिमिलरली हम लोग सेकंड वाले रो में देखेंगे तो सबसे छोटा एलिमेंट आप देखोगे इस वाले में तो ये है 10, राइट। तो 10 को सब्सट्रैक्ट कीजिए 10 में से तो हो जाएगा 0, इसमें करिएगा तो 8, यहाँ पे 15, यहाँ 5, 6 एंड 2। तो हम लोगों ने सिमिलर वाइज हम लोगों ने रो 2 3 4 5 6 सबके सबको हम लोगों ने वैसे कर लिया। इसके बाद क्या करते थे, कॉलम रिडक्शन, मतलब कि कॉलम का जो मिनिमम रहता था उसको हम लोग सब्सट्रैक्ट करते थे। ठीक है, ये इसलिए करते थे ताकि सभी के सभी रो में और कॉलम में जीरोज हमारा आ जाए। ये इसके करने का पीछे का उद्देश्य यही होता है कि सभी के सभी रो और सभी कॉलम में जीरोज हो जाएं। जैसे कि अगर इसमें देखिए अगर जीरो नहीं होता, अभी यहाँ पे जीरो है, अगर ये जीरो नहीं होता तो कोई एक वैल्यू तो मिनिमम होता ना, तो हम क्या करते हैं उस वाले रो, ये जो कॉलम है उसमें हम लोग जीरो लाने की कोशिश करते, कोशिश करते कि हमारा हो जाए। अगर ऐसा हो जाता है तो बहुत अच्छा है, नहीं होता है तो फिर हम लोग आगे का टेक्निक लगाते हैं। तो फिलहाल हम लोगों ने पहले किया रो रिडक्शन, अब क्या करेंगे कॉलम रिडक्शन। तो आप यहाँ पे ध्यान दोगे कि ये जीरो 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 वाला जो ये कॉलम है हर वाले में देखिए, हर में हर एक कॉलम में ये जीरो है, ये भी यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, मतलब कोई भी कॉलम आप उठा लो आपका सबसे मिनिमम वैल्यू है जीरो। तो आप जीरो को घटाओगे सात में से, चाहे पंद्रह में से, चाहे चौदह में से, किसी में से भी घटाओ, वो वैल्यू अनचेंज्ड रहेगा, कोई भी चेंजिंग इसमें नहीं आएगा। तो आप कॉलम रिडक्शन करोगे तो सबके सब जो एलिमेंट है यही एलिमेंट रहेगा। क्यों? क्योंकि सभी के सभी कॉलम में एक ना एक जीरो है। यहाँ पे भी देखिए ये जीरो रो है, इसके कारण सभी के सभी कॉलम में जीरोज आ गए हैं। तो कॉलम रिडक्शन के बाद भी एलिमेंट चेंज नहीं होगा। अब क्या करते थे हम लोग, करते थे रो स्कैनिंग। क्या करते हैं, रो स्कैनिंग करते हैं। तो रो स्कैनिंग करते हैं यहाँ पे। रो स्कैनिंग करने का लिए क्या होता है कि आप सिलेक्ट कीजिए, क्या सिलेक्ट करना है आपको, आपको सिलेक्ट करना है वैसा वाला रो जिसमें कि जीरोज एक हो। तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे इस वाले में चलिए, ठीक है, ये वाले आप लेके चल रहे हैं, पहले हम लोग फर्स्ट वाले को लेके चलते हैं। तो फर्स्ट रो को स्कैन कीजिए, इसमें देखिए four two seven fourteen ten एक जीरो आ गया, मतलब कि एक जीरो हमको यहाँ पे मिल गया। मतलब इसको हम लोग क्या करते हैं, सिलेक्ट कर लेते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट डाल देते हैं और इसके करस्पॉन्डिंग जो कॉलम है इसको हम लोग क्या कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं। ठीक है, तो ये हमको शो कर रहा है कि इस कॉलम को हमने पूरा डिलीट कर दिया। सेकंड वाले रो में चलिए, तो देखिए सेकंड रो में केवल एक जीरो है, तो हम लोग इसको क्या करते हैं, सिलेक्ट कर लेते हैं और इसके करस्पॉन्डिंग जो कॉलम है इसको फिर से हम लोगों ने क्या कर दिया, डिलीट कर दिया। ठीक है, थर्ड वाले रो में चलिएगा तो देखिए इसमें भी एक जीरो है, इसको हम लोगों ने सेलेक्ट किया और इसके करस्पॉन्डिंग जो कॉलम है इसको हम लोगों ने डिलीट कर दिया। सिमिलरली चलिए फोर्थ वाले रो में, ये जो फिफ्थ रो है उसमें देखिएगा तो एक जीरो है फोर्थ वाले में, क्योंकि एक भी जीरो नहीं है इसलिए हम लोग इसमें सिलेक्ट नहीं करते हैं। ये वाला जीरो ऑलरेडी डिलीटेड है, ठीक है, इसलिए हम लोग इसको सिलेक्ट नहीं कर रहे हैं। तो इसको आप सिलेक्ट कीजिएगा, तो इसको सिलेक्ट कीजिएगा तो इसके करस्पॉन्डिंग जो ये कॉलम है इसको हम लोगों ने क्या कर दिया, डिलीट कर दिया। अब देखिए ये वाला जो आया लास्ट वाला जो रो है इसमें देखिए एक और दो, मतलब दो जीरोज हमारा बच गया। तो दो में कौन सा सिलेक्ट करें हमको कुछ पता नहीं है, तो इसको हम लोग क्या करते हैं, छोड़ देते हैं। अब करते हैं कॉलम स्कैनिंग। ठीक है, आप यहाँ पर लिखोगे, ये रो रिडक्शन के बाद का प्रोसेस हम लोग कर रहे हैं। तो रो रिडक्शन के बाद हम लोगों ने किया रो स्कैनिंग। अब करेंगे आप सेकंड वाला बनाओगे, उसके बाद लिखोगे कॉलम स्कैनिंग। कॉलम स्कैनिंग में क्या करोगे, कॉलम वाइज चलो, चूंकि ये डिलीटेड है तो इसको हम लोगों ने छोड़ दिया। इसमें देखिए ये सेकंड जब आप कॉलम जाओगे तो यहाँ पे देखिए केवल एक जीरो है, तो इसको हम लोगों ने क्या किया, इसको सिलेक्ट कर लिया और इसके करस्पॉन्डिंग जो रो है उसको अब हम लोग क्या करते हैं, डिलीट कर देते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा डिलीटेड। ठीक है, अब ये डिलीटेड है इसको छोड़ देते हैं, ये भी डिलीटेड छोड़ देते हैं। यहाँ पे देखिए कोई भी जीरो नहीं है तो सिलेक्ट नहीं होगा, मतलब कि सभी के सभी जीरो। अब देखिए क्या सबके सब जीरो इस लाइन पे कवर हो चुके हैं? अगर कोई जीरो बच गया है तो फिर से हम लोग कॉलम या फिर रो स्कैनिंग करेंगे, लेकिन अगर जीरो सबके सब कवर हो गया है इस लाइन से, डैश लाइन से, तो हम लोग अब छोड़ देंगे प्रोसेस। तो देखेंगे यहाँ पे सबके सब जीरो कोई ना कोई लाइन पे लाई कर रहा है, तो छोड़ देते हैं। अब देखते हैं कि नंबर ऑफ एलोकेशंस कितने हो गए हैं। तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच, तो नंबर ऑफ एलोकेशंस कितने आ गए? नंबर ऑफ एलोकेशंस हमारे आ गए हैं टोटल मिलाकर के नंबर ऑफ एलोकेशंस कितने हो गए, ये आ गए हैं पाँच। लेकिन नंबर ऑफ रो कितने थे, छः, और नंबर ऑफ कॉलम कितने थे, छः। तो क्या ये दोनों इक्वल हैं? नहीं। तो यहाँ पे लिखेंगे since number of allocations equals to five which is not equal to number of row equals to number of column, तो इसलिए हमारा ऑप्टिमल कंडीशन अभी नहीं हुआ है, मतलब ऑप्टिमलिटी कंडीशन हमारा रीच्ड नहीं हुआ है। तो अब क्या करेंगे, अब देखिए प्रोसेस ये करना होता है कि सबसे छोटा वैल्यू सेलेक्ट कीजिए जो कि डिलीटेड सेल्स में नहीं है, मतलब डिलीटेड जो लाइंस हैं उस पर नहीं लाई करता हो, मतलब अनडिलीटेड। तो बिना डिलीट किया हुआ कौन कौन सा है, यह है two eight seven eight five, यहाँ पे देखेंगे ten six two seven six, इतना ही एलिमेंट है जो कि डिलीट नहीं किया गया है। तो इस सब में सबसे छोटा कौन सा है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए ये है टू, है ना। सबसे छोटा कौन सा है, ये टू है या फिर ये टू, कोई भी टू लीजिए, मतलब सबसे छोटा वैल्यू कौन सा है, टू है। अब क्या करते हैं, जो लाइन पे है, ठीक है, ये जो लाइन पे है उन सभी को ऐसे ही रहने देते हैं, और जो इंटरसेक्शन पॉइंट पे है, जैसे कि ये जीरो हो गया, यहाँ पे ये जीरो हो गया, यहाँ पे ये जीरो और यहाँ पे ये जीरो, इन सभी पे हम लोग क्या करते हैं, जो मिनिमम वैल्यू है उसको प्लस कर देते हैं, मतलब उसमें सम कर देते हैं, और जो बाकी के एलिमेंट है जो कि अनडिलीटेड है उन सभी में से मिनिमम वैल्यू को घटा देते हैं, मतलब कि जो लाइन पे है उसको ऐसे ही रहने देते हैं, इंटरसेक्शन वाले में ये मिनिमम वैल्यू को जोड़ देते हैं, और बाकी के जो अनडिलीटेड एलिमेंट्स हैं उनमें से ये मिनिमम वैल्यू को माइनस कर देते हैं। तो यहाँ पे गौर फरमाइएगा, ये लाइन पे है, यहाँ पे ये four zero eight zero one ऐसे ही रह जाएगा, और यहाँ पे जीरो प्लस टू हो जाएगा तो ये टू हो जाएगा, यहाँ पे two minus two zero, eight minus two six, seven minus two five, eight minus two six और five minus two three. Similar wise आप यहाँ पे करोगे इसके साथ जो जैसा है उसके अनुसार हम लोग ट्रीटमेंट करते हैं, तो हमारा जो नया वाला जो बन के आता है टेबल वो किस इस तरीके से होता है, four zero seven four eight zero zero six fifteen five four two, मतलब कि ये सभी एलिमेंट्स आएंगे। अब फिर से क्या करना है, रो स्कैनिंग। क्या करेंगे, रो स्कैनिंग कीजिए। तो रो स्कैनिंग पहले वाले रो से करते हैं, तो यहाँ पे देखिए दो जीरो है, इसको छोड़ देते हैं, स्किप कर जाते हैं। यहाँ पे एक जीरो सिलेक्ट कर लिया, इसके कॉरस्पॉन्डिंग कॉलम को हम लोगों ने डिलीट कर दिया, ठीक है, डिलीट किया, चलिए डिलीट हो गया। अब क्या करते हैं, थर्ड वाले रो में आइए, यहाँ पे दो है, छोड़ देते हैं, यहाँ पे ऑलरेडी ये डिलीटेड है, हम इसको सिलेक्ट नहीं कर सकते हैं। इस वाले में आइए, यहाँ पे ये वाला एक है तो इसको हम लोगों ने सेलेक्ट किया और इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो कॉलम है इसको हम लोगों ने क्या कर दिया, डिलीट कर दिया, ठीक है। अब लास्ट वाले में आइए तो यहाँ पे दो है, यहाँ पे भी एक जीरो है और यहाँ पे भी एक जीरो है, स्किप कर जाते हैं। तो ये हो गया हमारा रो स्कैनिंग। अब क्या करेंगे, कॉलम स्कैनिंग। कॉलम स्कैनिंग में पहले वाला ऑलरेडी डिलीटेड है, फिर से क्या करेंगे, ये वाला देखेंगे, यहाँ पे दो जीरो छोड़ देते हैं, यहाँ पे इसको कलर में चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए एक जीरो है ये वाले कॉलम में, इसको सिलेक्ट कर लिया और इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो रो है इसको हम लोगों ने क्या कर दिया, डिलीट कर दिया। ठीक है, ये वाला ऑलरेडी डिलीटेड है, छोड़ देते हैं। यहाँ पे आइए, ये वाला देखिए एलिमेंट एक ही जीरो बचा, क्योंकि ये जीरो तो ऑलरेडी डिलीटेड है, तो इसको हम लोग ऐसे ही छोड़ देते हैं। इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो हमारा रो है इसको हम लोगों ने क्या कर दिया, डिलीट कर दिया। अब लास्ट वाले में आइए, क्या ये वाला बचा हुआ है? हाँ देखिए यहाँ पे एक ही जीरो है, तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग हम लोगों ने इसको क्या कर दिया, सिलेक्ट करके डिलीट कर दिया। ठीक है, अब बताइए क्या सबके सब जीरो कवर हो गए हैं लाइन पे? तो देखिएगा यहाँ पे कोई भी जीरो ऐसा नहीं बचा है जो कि लाइन के बाहर है, है ना, मतलब अनडिलीटेड कोई भी जीरो नहीं बचा है, सबके सब जो जीरो हैं वो सबके सब डिलीट हो चुके हैं। तो अब बताइए कि नंबर ऑफ एलोकेशंस फिर से देखते हैं, तो नंबर ऑफ एलोकेशंस कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच, मतलब फिर से नंबर ऑफ एलोकेशंस कितने आ गए हैं। फिर से आप लिखोगे number of allocations equals to five which is not equal to number of row और नंबर ऑफ कॉलम। तो यहाँ पे फिर से हमारा ऑप्टिमल कंडीशन नहीं पहुंचा है। ठीक है, ऑप्टिमल कंडीशन नहीं पहुंचा है, तो फिर से क्या करना है, फिर से अब इन सभी में से देखिए सबसे छोटा वैल्यू जो कि डिलीटेड नहीं है, ठीक है, सबसे छोटा वैल्यू जो कि डिलीट नहीं किया गया है तो वो है ये देखिए दो, है ना, ये वाला दो सबसे छोटा है। तो क्या करना है, फिर से वही प्रोसेस, इंटरसेक्शन वाले में प्लस टू कर देंगे और बाकी के जो अनडिलीटेड सेल्स हैं उन सभी में माइनस टू कर देंगे, मतलब सबसे छोटा वाला वैल्यू, और जो लाइन पे ऐसे ही लाई कर रहा है जैसे कि ये जीरो, ये सेवन, ये एट, उन सभी को ऐसे ही छोड़ देंगे। ठीक है, तो उसको करेंगे तो आपका जो नया टेबल बन के आएगा वो ये बन के आएगा, फोर प्लस टू हो जाएगा सिक्स, यहाँ पे zero seven sixteen eight zero आप करोगे ये टेबल आपको फॉर्म हो जाएगा। फिर से क्या करना है सर जी, फिर से वही करेंगे बंधु कि रो स्कैनिंग पहले करेंगे। तो रो स्कैनिंग करते हैं, तो रो स्कैनिंग करके देखिए, रो स्कैनिंग करेंगे तो यहाँ पे देखिए दो जीरो, ये वाला रो में फर्स्ट रो में दो जीरो छोड़ देते हैं, सेकंड रो में दो जीरो छोड़ देते हैं, थर्ड रो दो जीरो छोड़ देते हैं, फोर्थ रो में आते हैं तो यहाँ पे कुछ दिखता है, है ना, ये दिख गया हमको एक जीरो, तो इसको हम लोगों ने ऐसे स्क्वायर में डाल दिया और इसके कॉरस्पॉन्डिंग कॉलम को रो कर रहे हैं तो कॉलम को डिलीट करना है, तो कॉलम को हम लोगों ने क्या किया, डिलीट कर दिया। अब इस वाले रो में आएंगे तो देखिए एक जीरो है, सिलेक्ट किया और इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो कॉलम है इसको हम लोगों ने क्या किया, डिलीट कर दिया। ठीक है, अब ये वाले लास्ट में चलेंगे तो यहाँ पे तीन जीरो छोड़ देते हैं, कॉलम में आइए, कॉलम में कलर चेंज कर देता हूँ मैं, चलिए कॉलम में इसमें दो जीरो छोड़ देते हैं, एक जीरो सिलेक्ट कर लिया, इसके कॉरस्पॉन्डिंग रो को डिलीट कर दिया। ठीक है, अब ये ऑलरेडी डिलीटेड है कॉलम तो इसका कोई मतलब नहीं बनता। यहाँ पे दो है छोड़ देते हैं, यहाँ पे तीन है छोड़ देते हैं। ठीक है, अब क्या करना है, तो अब चूंकि एक बार में हमको इतना मिल गया, अब क्या करेंगे, एक बार में जितना मिला वो मिला, फिर से रो स्कैनिंग करेंगे।
क्यों फिर से रो स्कैनिंग करेंगे? क्योंकि सभी के सभी जीरो अभी तक डिलीटेड नहीं हुआ है, तो हमको डिलीट करना पड़ेगा, ये हमारी मजबूरी है। तो क्या करते हैं, फिर से रो स्कैनिंग, इसके लिए फिर से कलर चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे देखिएगा फर्स्ट वाले रो में फिर से चलेंगे तो ये तो डिलीटेड है, ये डिलीटेड है, लेकिन जीरो दो बच ही गए हैं, तो छोड़ देते हैं इसको। अब सेकंड में आइए तो देखिए ये वाला ऑलरेडी डिलीटेड है, तो इसको हम लोग काउंट नहीं करेंगे, एक ही बचा है तो हम इसको सेलेक्ट करते हैं और इसके करस्पॉन्डिंग कॉलम को हम लोग क्या करते हैं, इस तरीके से डिलीट कर देते हैं। तो ये किस टाइम पे है, सेकंड टाइम पे जब हम लोग रो स्कैनिंग कर रहे हैं उस टाइम का ही है, ठीक है। तो ये हम लोग जब सेकंड टाइम रो स्कैनिंग कर रहे हैं तब ये हो रहा है, ये फर्स्ट टाइम में रो स्कैनिंग में हुआ था, ये फर्स्ट टाइम कॉलम स्कैनिंग में। अब देखिए यहाँ तक हम चल चुके हैं सेकंड वाले तक, थर्ड में ऑलरेडी डिलीटेड है, फोर्थ में देखिए कोई भी जीरो बचा नहीं है, फिफ्थ में भी जीरो नहीं बचा है और इसमें दो जीरो बच गए हैं, तो हम लोग इसको फिर से कुछ नहीं कर सकते हैं। तो क्या करना है, फिर से कॉलम स्कैनिंग, इस वाले कॉलम में आते हैं क्योंकि ये पहला तो डिलीटेड है, ये वाले में आएंगे, जीरो दो रह गया, छोड़ देते हैं, इसमें कोई जीरो नहीं, छोड़ देते हैं, इसमें कोई जीरो नहीं, छोड़ देते हैं। लेकिन यहाँ पे देखिए इस वाले कॉलम में जो फिफ्थ है उसमें एक ही जीरो है, तो इसको हम लोगों ने क्या किया, सेलेक्ट कर लिया और इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो हमारा रो है उसको हम लोगों ने फिर से क्या किया, डिलीट कर दिया, ठीक है। अब देखिए इतना हमारा काम हो गया कॉलम स्कैनिंग, क्योंकि जो हमारा सिक्स्थ वाला कॉलम है ऑलरेडी डिलीटेड है। तो फिर से क्या करेंगे, देखिए एक जीरो बचा हुआ है, अभी भी एक जीरो है जो कि डिलीट नहीं हुआ है। तो फिर से क्या करेंगे, फिर से हम लोग करेंगे रो स्कैनिंग। क्या करना है, रो स्कैनिंग कीजिए। रो स्कैनिंग करोगे तो लास्ट ही यही बचा है, तो आप क्या करोगे, इसको ये रो को सिलेक्ट कर लीजिए, रो को सिलेक्ट किया और इसके कॉरस्पॉन्डिंग कॉलम को आप ये डिलीट कर दिए। तो अब देखिए अब कोई बचा है जीरो, क्योंकि आगे प्रोसीड करने से पहले ये पूछिए कि क्या कोई जीरो बच गया है। अगर जीरो बच गया तो हम लोग प्रोसीड करेंगे कॉलम और रो स्कैनिंग, अगर कवर हो चुका है तो फिर करने का कोई मतलब नहीं बनता। तो अब इतना तो हम लोग कर चुके हैं। तो देखिए यहाँ पे आप ध्यान देंगे तो नंबर ऑफ एलोकेशंस अब काउंट कीजिए, नंबर ऑफ एलोकेशंस कितने हो गए हैं, नंबर ऑफ एलोकेशंस मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, नंबर ऑफ एलोकेशंस कितने आ गए हैं, तो ये हो गए एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। नंबर ऑफ एलोकेशंस छः हो गए हैं। नंबर ऑफ रो कितने थे, ये थे छः, या फिर नंबर ऑफ कॉलम हमारे कितने थे, ये थे छः, है ना। तो अब क्या ये दोनों इक्वल हैं, ये सब के सब इक्वल हैं, तो हाँ बिल्कुल ये इक्वल हैं। तो अब हम बोल देंगे कि हमारा ऑप्टिमल कंडीशन रीच्ड हो चुका है और जो एलोकेशंस हमारे हमारे अभी आए हैं वही हमारा ऑप्टिमल एलोकेशंस होंगे। अब क्या करना है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आपको करना है फाइंड आउट। कैसे करोगे, ये जो हमारा इनिशियल टेबल था, यहाँ पे आएंगे, ये जो इनिशियल टेबल है यही तो हमारा कॉस्ट टेबल था, उसका आप देखोगे कौन कौन सा जो सेल है वो एलोकेटेड है, उसके अनुसार आप बताओगे कि कितना होगा कॉस्ट, ठीक है। ये पर दिया हुआ है, आपको उसके अनुसार बता देना ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कितना आएगा अगर पूछा गया तो। यहाँ पे आपका असाइनमेंट का क्वेश्चन था, अनबैलेंस था, हम लोगों ने नंबर ऑफ एलोकेशंस निकाल दिए और ऑप्टिमल कंडीशन हम लोगों ने निकाल लिया। अब आपको काम है ये कि आप बताओ कि कितना आपका फाइनल आया है, ठीक है। तो ये आपको खुद से करना है। चलिए, तो ये हो गया था क्वेश्चन नंबर कितना था, 21। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप जुड़े नहीं हो तो जुड़ जाओ, उसमें बहुत फ़ायदा है। जो लोग जुड़े हुए हैं उनको ये पता है। कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए क्या कुछ आप नया चाहते हैं, क्या कुछ आप चाहते हो कि हमारे चैनल पे और प्रोवाइड किया जाए। Thank you for watching, have a good day Baba, and take care, and take care your parents and family specially. Thank you.